आज हम पढ़ेंगे construction of the DC machine, जिसमें डीसी मोटर और जनरेटर दोनों आ जाएंगे। यदि हम डीसी मोटर की बात करें, डीसी मोटर जो होता है वो इलेक्ट्रिकल पावर को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करता है, और डीसी जनरेटर ये मैकेनिकल पावर को इलेक्ट्रिकल पावर में कन्वर्ट करता है। यदि कंस्ट्रक्शन की बात करें, इन दोनों का कंस्ट्रक्शन जो होता है वो सेम होता है। ओनली डिफरेंट क्या होता है, तो डीसी मोटर में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं और हमको मैकेनिकल पावर मिलता है, और डीसी जनरेटर में हम मैकेनिकल पावर को प्रोवाइड करते हैं इनपुट के तौर पे और हमें इलेक्ट्रिसिटी आउटपुट में मिलता है। तो इसके कंस्ट्रक्शन में दो पार्टों से हम समझ सकते हैं कंस्ट्रक्शन को, एक स्टेटर पार्ट और एक रोटर पार्ट। स्टेटर पार्ट को हम बोल सकते हैं ये स्टेशनरी पार्ट है, और रोटर पार्ट को हम रोटेटिंग पार्ट बोल सकते हैं। हम इसके डायग्राम को देखें तो ये हम लोगों का DC machine का कंस्ट्रक्शन का डायग्राम है, जो कि ये मेरा जो है आउटर पार्ट ये स्टेशनरी पार्ट है और ये अंदर का जो पार्ट है ये मेरा रोटेटिंग पार्ट है। तो स्टेशनरी पार्ट में मेरा यॉक आ जाता है, पोल आ गया, फील्ड वाइंडिंग आ गई, और ये मेरा ब्रशेस जो है ये भी स्टेशनरी पार्ट में ही आता है क्योंकि ये ये स्थिर रहता है। ओनली जो रोटेट रोटेट का काम करता है ये मेरा आर्मेचर और ये कम्यूटेटर करता है, और इसमें इसके साथ शाफ्ट भी कनेक्ट रहता है। ये ब्रश जो होता है वो स्टेशनरी रहता है, तो हम इसे स्टेटर पार्ट में ले सकते हैं ब्रश को। तो हम स्टेशनरी पार्ट में लिख सकते हैं yoke, pole, pole shoes, brushes. अब हम बात करते हैं रोटर पार्ट की। रोटर पार्ट में मेरा क्या आ गया, एक आर्मेचर है, आर्मेचर कोर जिसे हम बोल सकते हैं, आर्मेचर वाइंडिंग है, शाफ्ट है। ये जो है ये मेरा रोटेटिंग पार्ट में आता है, तो हम यहाँ पे शो कर सकते हैं armature core, armature winding, and shaft. तो सबसे पहले हम योक के बारे में पढ़ेंगे। योक जो होता है ये मेरा आउटर पार्ट है, जो एक्सटर्नली कोई भी फोर्स यदि इस पे मेरे मोटर पे कोई फोर्स पड़े तो एक्सटर्नली प्रोटेक्शन करता है। ये एक्सटर्नली कंडीशन से हमको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। रोटर को भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, पोल को भी और पोल सोर्स को भी। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं protection from external condition. External condition से हमको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है योक। ये जो है ये आयरन का बना रहता है, आयरन के शेप योक मेरा बना रहता है। इसका जो रिलक्टेंस है हम लो रखते हैं, रिलक्टेंस को लो रखते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो पोल है, पोल पे जब हम डीसी सप्लाई देंगे तो यहाँ पे एक north pole and south pole बनाएगा, और नॉर्थ पोल साउथ पोल क्या करेगा, ये मैग्नेटिक फ्लक्स को जनरेट करेगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स जो है इस योक के थ्रू रोटेट करता है नॉर्थ टू साउथ। तो रिलक्टेंस इसलिए कम रखते हैं कि इस मैग्नेटिक फ्लक्स को किसी भी प्रकार का अपोजिशन ना हो, इसलिए हम रिलक्टेंस को कम रखते हैं कि मेरा मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो इसलिए फ्लो करे इस योक में। यदि रिलक्टेंस के बारे में समझना चाहते हैं तो पिछले लेक्चर में हम कंस्ट्रक्शन ऑफ द ट्रांसफार्मर को हम समझाए हैं, उसमें आप रिलक्टेंस के बारे में समझ सकते हैं। तो रिलक्टेंस जो है वो मैग्नेटिक फ्लक्स को इजीली फ्लो कराता है, लो रिलक्टेंस रहेगा तो। और हम लिख सकते हैं लार्ज मशीन के लिए कास्ट स्टील मटेरियल का यूज करते हैं योक बनाने में, और स्मॉल मशीन के लिए कास्ट आयरन का प्रयोग करते हैं। और इसमें हम क्या लिख सकते हैं, यॉक जो होता है वो पाथ प्रोवाइड करता है, किसको, मैग्नेट को। मैग्नेटिक फ्लक्स जो जनरेट हुआ है उसे पाथ प्रोवाइड कर रहा है, path provide of magnetic flux. तो ये मेरा यॉक के बारे में समझें। अब हम बात करेंगे पोल के बारे में। हम फिगर में देख सकते हैं कि ये मेरा यहाँ से यहाँ तक देखें तो ये मेरा पोल है। पोल जो है ये यॉक पे कनेक्ट रहता है, यॉक के साथ जुड़ा रहता है, जिसमें हम फील्ड वाइंडिंग प्रोवाइड करते हैं। पोल का काम क्या होता है, पोल जो होता है वो मैग्नेट फ्लक्स को जनरेट करता है जब हम इसमें डीसी सप्लाई प्रोवाइड करते हैं। तो हम पोल के बारे में लिख सकते हैं, pole of a generator is an electromagnet. ये इलेक्ट्रोमैग्नेट को जनरेट करता है pole. The field winding wound over the pole, pole के ऊपर हम लोग फील्ड वाइंडिंग को लपेटते हैं। Pole produce the magnetic flux when the field winding excited. Pole जो होता है वो मैग्नेटिक फ्लक्स को प्रोड्यूस करता है जब हम इसके हम फिगर के थ्रू समझेंगे, जब हम इसमें हम डीसी सप्लाई प्रोवाइड करेंगे, जब हम एक्साइटेशन डीसी सप्लाई जब हम इसमें प्रोवाइड करेंगे डीसी सप्लाई, इसी को हम बोलते हैं एक्साइटेड। जब हम डीसी सप्लाई इसमें प्रोवाइड करेंगे तो ये मैग्नेट फ्लक्स को जनरेट करेगा, ये एक मैग्नेट की तरह भांति कार्य करेगा। ये मेरा पॉजिटिव निगेटिव, तो यहाँ पे नॉर्थ एंड साउथ पोल बनाएगा। तो यहाँ एक मैग्नेट फ्लक्स जनरेट कर दिया जब हम एक्साइटेशन किए वाइंडिंग में। ये मेरा पोल के बारे में था। अब पोल फील्ड वाइंडिंग के बारे में पढ़ेंगे। फील्ड वाइंडिंग, अब हम बात कर रहे हैं फील्ड वाइंडिंग की। ये पोल पे जो हम वाउंड किए हैं, लपेटे हैं यहाँ पे, ये मेरा फील्ड वाइंडिंग है जिसे हम सीरीज में कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है the coil wound around the pole cores are called field winding. जो हम पोल कोर पे हम वाउंड किए हैं उसे हम फील्ड वाइंडिंग बोलते हैं। The field coils are connected in series, इसे हम सीरीज में कनेक्ट करेंगे।
सीरीज में कनेक्ट करते हैं और इसका एक टर्मिनल निकलेगा और इसका एक टर्मिनल, जिसे हम डीसी सप्लाई प्रोवाइड करते हैं एक्साइटेशन के लिए। Current is pass through the field winding in a specific direction to magnetizing the poles. जब हम एक ही डायरेक्शन में इसमें करंट प्रोवाइड करेंगे, जैसे हम डीसी सप्लाई यहाँ पर दे सकते हैं पॉजिटिव एंड निगेटिव, तो यहाँ करंट फ्लो करेगा यहाँ पे, और यहाँ ये जो है पोल्स, ये एक मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट कर देगा, ये मैग्नेटाइजिंग हो जाएगा यहाँ पे, north south, north and south pole यहाँ पे क्रिएट कर देगा यहाँ डीसी सप्लाई एक्साइटेशन के कारण। वही यहाँ पे बोला है current is pass through the field winding in a specific direction to magnetizing the pole. The magnet, magnetic flux phi is thus produced in the air gap between poles, source and armature. जो मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होगा वो पोल सोर्स, ये मेरा पोल सोर्स है, पोल सोर्स और आर्मेचर के बीच में फ्लो करेगा, जिससे ये आर्मेचर जो है इस मैग्नेट फ्लक्स को कट करेगा। इन दोनों के बीच में मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो किया। ये हम बात किए फील्ड वाइंडिंग की। अब हम देखेंगे पोल सोर्स के बारे में। पोल सोर्स के बारे में, पोल सोर्स की बात करें, ये जो होता है ये मेरा पोल सोर्स होता है। पोल सोर्स हम फिगर में देख सकते हैं यहाँ पे, ये मेरा पोल सोर्स है। अब इसका डायरेक्शन हम हाफ सर्कल क्यों रखे हैं, क्योंकि जब इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होगा तो ये यूनिफॉर्म आर्मेचर को फ्लक्स प्रोवाइड करे, चारों तरफ आर्मेचर के फ्लक्स को प्रोवाइड करे। यदि हम पोल को सिर्फ ऐसे ही रख देते तो मैग्नेटिक फ्लक्स जो होता है एक ही डायरेक्शन में इसी के शेप में निकलता, उसीलिए हम इस पोल सोर्स को एक आकार दिए हैं अर्धगोले का, जो कि ये पूरे आर्मेचर को फ्लक्स प्रोवाइड करे। इसे हम पोल सोर्स बोलते थे। अब इसमें स्टेशनरी पार्ट में हमको देखना है ब्रशेस के बारे में।
ब्रशेस जो होता है वो कार्बन का बना रहता है, जिसे हम कम्यूटेटर पे हम फिक्स करते हैं। ये एक स्टेशनरी पार्ट है। जो कम्यूटेटर होता है उस पे हम इसे फिक्स कर देते हैं। ये मेरा कम्यूटेटर रोटेट करेगा, लेकिन ये जो है ये मेरा फिक्स रहेगा। यदि हम मोटर की बात करें तो मोटर में हम इसमें सप्लाई प्रोवाइड करते हैं प्रोसेस को, जो कम्यूटेटर से होते हुए आर्मेचर को सप्लाई देता है। यदि हम जनरेटर की बात करें तो यहाँ पे हम लोड कनेक्ट करके इसे हम सप्लाई को लेते हैं। ब्रशेस के बारे में समझे, ब्रशेस जो होता है वो कार्बन का बना होता है, इसे हम कम्यूटेटर पे लगाते हैं, कम्यूटेटर पे पुट करते हैं ब्रशेस को। अब हम बात करेंगे कार्बन का क्यों बना रहता है। कार्बन का जो होता है उसका रेजिस्टेंस हाई रहता है, क्योंकि यहाँ पे फ्रिक्शन हो रहा है। फ्रिक्शन के कारण यहाँ पे आर्क भी प्रोड्यूस हो सकता है, आग लग सकता है। यहाँ पे जो हाई रेजिस्टेंस जो होता है, ये यहाँ से यदि करंट फ्लो छलांग मारे यहाँ से कार्बन ब्रश को, तो ये हाई रेजिस्टेंस के कारण ये क्या करेगा, ये करंट को एब्जॉर्ब नहीं करेगा और यहाँ पे आर्क प्रोड्यूस नहीं हो पाएगा। तो इसलिए हम कार्बन ब्रश का यूज़ करते हैं, या हम ग्रेफाइट का भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। ये बात हुआ ब्रशेस के बारे में, जो कि स्टेशनरी पार्ट था। अब हम बात करेंगे रोटर, रोटेटिंग पार्ट के बारे में, जिसमें आर्मेचर आ सकता है, आर्मेचर वाइंडिंग आ सकता है, कम्यूटेटर है और इसमें शाफ्ट भी है। ये मेरा रोटेटिंग पार्ट है जिसमें आर्मेचर कोर आ सकता है, आर्मेचर वाइंडिंग, कम्यूटेटर और शाफ्ट। हम फिगर में देखें तो ये मेरा आर्मेचर है और यहाँ पे जो हम पुट किए हैं आर्मेचर वाइंडिंग, आर्मेचर में हम प्रोवाइड किए हैं। और ये जो है मेरा कम्यूटेटर है, इसे हम कम्यूटेटर बोलते हैं। और यहाँ पे मेरा शाफ्ट है जो कि रोटेटिंग पार्ट है। ये सारे रोटेटिंग पार्ट है, एक ब्रशेस को छोड़कर इसमें कनेक्ट जो है। तो हम बात करेंगे आर्मेचर कोर की। आर्मेचर कोर, कोर देखने से ये पता चलता है कि ये भी लेमिनेटेड होगा। इसे भी हम थिन प्लेट के थ्रू हम कनेक्ट किए होंगे एक दूसरे को और इसे लेमिनेशन किए होंगे, क्योंकि ईडी करंट लॉस को रिड्यूस करे। जब हम आर्मेचर जो होता है ये फ्लक्स को कट करता है, आर्मेचर इसमें हम वाइंडिंग किए हुए हैं तो फ्लक्स को कट करेगा तो इसमें एसी सप्लाई प्रोवाइड हो जाती है। तो एसी सप्लाई प्रोवाइड होगा तो इसमें भी तो ईडी करंट लॉस होगा, जिसके कारण इसीलिए हम इसे लेमिनेट करके बनाते हैं, लेमिनेशन प्रोवाइड करते हैं इसे। तो हम इसके आर्मेचर कोर के बारे में कुछ पॉइंट लिखेंगे।
यहाँ पर जो हम देख रहे हैं ये मेरा आर्मेचर है, पूरा जो शेप है ये कटिंग का, ये मेरा आर्मेचर होता है। और जहाँ पे हम वाइंडिंग प्रोवाइड किए हैं इसे हम स्लॉट बोलते हैं, स्लॉट्स, और इसी में हम वाइंडिंग को पुट करते हैं। तो हम आर्मेचर कोर के बारे में कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं। Armature core is a cylindrical drum mounted on the shaft. एक साइलेंड्रिकल ड्रम जैसा होता है जिसे हम माउंट करते हैं शाफ्ट पे। एक साइलेंड्रिकल ड्रम जैसा होता है जिसे हम शाफ्ट पे माउंट करते हैं, रखते हैं शाफ्ट पे। बोल सकते हैं it is provides large number of slots. इसके ऊपर बहुत लार्ज नंबर ऑफ स्लॉट्स को प्रोवाइड करते हैं। ये मेरा जो दिख रहा है यहाँ पे ये स्लॉट्स है जिसमें हम वाइंडिंग किए हुए हैं। बहुत अधिक स्लॉट्स को प्रोवाइड किए हैं यहाँ पे क्योंकि हमको वाइंडिंग करना है वहाँ पे, armature winding. All this slots are parallel to the shaft axis. इसके पैरेलल ही हम ये जो यहाँ पे हम समझ सकते हैं ये मेरा स्लॉट्स है जिस पे हम वाइंडिंग करेंगे, तो ये, ये और यहाँ पे शाफ्ट है, इसके पैरेलल में हम पुट किए हैं यहाँ पे स्लॉट्स को। तो यहाँ लिखे हुए हैं all this slots are parallel to the shaft axis. Armature conductor are place in this slots. इस स्लॉट्स में आर्मेचर कंडक्टर को हम प्लेस करेंगे जिसे हम आर्मेचर वाइंडिंग बोल रहे हैं। Armature core provides a low reluctance. Armature core जो होता है लो रिलक्टेंस प्रोवाइड करेगा यहाँ पे। Low reluctance material such as a cast steel का यूज़ कर सकते हैं या कास्ट आयरन का यूज़ कर सकते हैं आर्मेचर को भी बनाने के लिए। अब इसकी योक को भी बनाने के लिए कास्ट स्टील या कास्ट आयरन का यूज़ किए थे और आर्मेचर को भी बनाने में इसी मटेरियल का यूज़ करेंगे क्योंकि हमको लो रिलक्टेंस चाहिए यहाँ भी। The laminated construction is use to produce the armature core to minimise the eddy current loss. जो हम कोर आर्मेचर कोर जो है उसे हम लेमिनेटेड कंस्ट्रक्शन देंगे, लेमिनेटेड करेंगे उसको, क्योंकि यहाँ आर्मेचर कोर को मिनिमाइज करना है यहाँ पे ईडी करंट लॉस को। ये मेरा जो था आर्मेचर कोर था। अब हम देखेंगे इसमें आर्मेचर वाइंडिंग के बारे में। अब हम देखेंगे आर्मेचर वाइंडिंग के बारे में। आर्मेचर वाइंडिंग जो है यहाँ पे स्लॉट्स में हम पुट किए हैं आर्मेचर वाइंडिंग को। The armature conductors made of copper. Armature conductor जो होता है वो कॉपर का बना रहता है। Are place in armature slots, जिसे हम आर्मेचर स्लॉट्स में रखते हैं।
Armature conductor are interconnected to the form the armature winding. Armature conductor जो होता है, जब हम इसमें वाइंडिंग करेंगे, इसी को हम बोलते हैं आर्मेचर वाइंडिंग। स्लॉट्स में जब हम कंडक्टर को पुट करेंगे तो इसी को हम बोलते हैं आर्मेचर वाइंडिंग। ये इंटरकनेक्टेड यहाँ पे बोला हुआ है, the armature conductor are interconnected to the form the armature winding. Interconnected है, सेम वही है, आर्मेचर वाइंडिंग ही है। हम कंडक्टर को उसमें प्लेस किए तो हम उसे आर्मेचर वाइंडिंग बोल रहे हैं। When the armature winding is rotated using a prime mover, जब हम आर्मेचर वाइंडिंग को, जब ये आर्मेचर वाइंडिंग है तो ये रोटेटिंग पार्ट है, जब हम इसे रोटेट करेंगे किसी प्राइम मूवर से या हम इसको प्रोसेस के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे तो ये रोटेट करना स्टार्ट करेगा। जब ये रोटेट करेगा, it's cuts the magnetic flux and voltage gets induce, induce in it. तब ये क्या करेगा, ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स जो है इसे कट करेगा कंडक्टर। अब फैराडे लॉ सब कोई जानता है, जब किसी भी कंडक्टर, कंडक्टर जो है मैग्नेटिक फ्लक्स को कट करेगा तो इसमें एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो जाएगा। आर्मेचर वाइंडिंग में इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो जाएगा। Armature winding is connected to the external circuit through the commutator brushes. Armature winding जो होता है वो कम्यूटेटर एंड ब्रशेस के थ्रू कनेक्ट रहता है। अब हम बात करेंगे कम्यूटेटर के बारे में। अब हम बात करें कम्यूटेटर के बारे में। ये कम्यूटेटर है हम लोगों का, जिस पे ब्रशेस कनेक्ट है। A commutator is a cylindrical drum mounted on the shaft along with the armature core. Commutator जो होता है वो साइलेंड्रिकल ड्रम होता है, एक साइलेंड्रिकल ड्रम शेप का होता है जो शाफ्ट पे हम माउंटेड करते हैं, शाफ्ट पे रखते हैं with the armature core. Armature core के साथ भी ये कनेक्ट रहता है। हम इसके फिगर को ड्रॉ कर देंगे आप लोगों के स्क्रीन पे। It is made of a large number of wedge shape segment of hard raw copper. Large number of wedge shaped का एक सेगमेंट होता है, बहुत सारे सेगमेंट होते हैं। यहाँ पे यदि ड्रॉ करें तो बहुत सारे ऐसे सेगमेंट होते हैं जो आर्मेचर कंडक्टर के साथ कनेक्ट रहते हैं। बहुत सारे सेगमेंट रहते हैं जो आर्मेचर कंडक्टर के साथ कनेक्ट रहते हैं और ये हार्ड कॉपर का बना रहता है, ये बहुत हार्ड रहता है, कॉपर का बना रहता है ये। और यहाँ पे हम बोल सकते हैं the segment are insulated from each other, और एक दूसरे से ये इंसुलेटेड रहता है। यहाँ पे इंसुलेशन किया रहता है जो एक दूसरे से इंसुलेटेड रहता है।
अब हम बात करें शाफ्ट, शाफ्ट के बारे में। ये हम लोगों का शाफ्ट है जिस पे आर्मेचर, आर्मेचर और कम्यूटेटर जो माउंटेड रहता है शाफ्ट पे, इसको हम मैकेनिकल पावर देते हैं जनरेटर के केस में। इसी शाफ्ट के थ्रू हम इस, आ, रोटेटिंग पार्ट को रोटेट करवाते हैं। ये मेरा शाफ्ट है जो कास्ट आयरन का ये भी बना रहता है, कास्ट आयरन या कास्ट स्टील का इसे बनाया जाता है शाफ्ट, शाफ्ट को। ये मेरा कंस्ट्रक्शन हुआ। नेक्स्ट लेक्चर में हम DC motor के प्रिंसिपल के बारे में पढ़ेंगे।